सो हे गाइस, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल LT tailors में। मैं हूं आपका दोस्त शाहिद खान। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको apron coat की stitching, जिसे doctor coat और nurse coat भी बोला जाता है, तो इसकी stitching हम आपको स्टेप बाय स्टेप बताएंगे। तो दोस्तों जैसे आपने इसकी cutting का वीडियो नहीं देखा है तो उस वीडियो का लिंक हम आई बटन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहां पर जाकर आप apron coat की cutting करना आसानी के साथ सीख सकते हैं। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से हमने दोनों फ्रंट के पल्लों में पेस्टिंग कर ली है। अब दोस्तों जैसे हमने इस गला है वो दस इंच तोड़ा हुआ है, आपको गला जैसे कम रखना है तो आप कम भी रख सकते हैं। अब दोस्तों जो हमने फैशन पट्टी तोड़ी हुई थी उसको हम उल्टा फोल्ड करेंगे। उल्टा फोल्ड करने के बाद दोस्तों मार्किंग करेंगे जहाँ तक हमारी सिलाई रहेगी। ये जो हमारा गला टूटा हुआ है वहाँ से हम आधा इंच बस छोड़ के निशान लगाएंगे और इतने बीच पर हम सिलाई लगा देंगे। इस तरीके से हमने इसमें सिलाई लगा ली है। इसको कट करके इसको पलट लेंगे। दोस्तों इसमें हमारा कोट कॉलर बनता है, इसमें आप अलग से कपड़ा भी लगा सकते हैं। हमने इसमें कपड़ा हमारा था तो इसलिए हमने इसी में इसको पलट कर बना लिया है। तो इस तरीके से पलट लेंगे। पलटने के बाद हम इसमें सिलाई लगा लेंगे। दोस्तों इसी तरीके से आपको दोनों पल्लों को तैयार कर लेना है। दोस्तों आप लोगों से एक छोटी सी गुजारिश है कि आपने हमारे चैनल LT tailors को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल LT tailors को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और पास में लगी हुई बेल आइकन यानी घंटी के बटन को ज़रूर ऑन कर दें, जिससे जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करेंगे तो उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत और सबसे पहले मिल जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से हमने दोनों पल्लों को तैयार कर लिया है। अब दोस्तों हम पॉकेट किस तरीके से लगाते हैं, तो ये हमारा लेफ़्ट वाला पल्ला है। लेफ़्ट वाले पल्ले में हम एक ऊपर पॉकेट लगा लेते हैं। तो इस तरीके से हमने पॉकेट की पेस्टिंग कर ली है। पॉकेट को चौकोर हमने तोड़ा है। तो पॉकेट हम पॉकेट की जो दूरी रखेंगे वो सवा दो इंच रखेंगे। पॉकेट को हम यहाँ से मिलाकर लेफ्ट से अटैच कर देंगे।
दोस्तों हम आप लोगों को दिखा देते हैं जो हमारे फ्रंट पल्ले में हमने जो ऊपर पॉकेट अटैच की हुई थी उसकी चौड़ाई साढ़े चार इंच थी और लंबाई पाँच इंच है। तो इस तरीके से आप पॉकेट को तोड़ लेंगे। ये नीचे वाली हमारी पॉकेट है, लंबाई है इसकी छः इंच और चौड़ाई है इसकी पाँच इंच। तो दोस्तों इसको हम जितना हमने ऊपर निशान लगाया है सवा दो इंच का, तो साइड से हम इसमें सवा दो इंच का निशान लगाएंगे और नीचे से दोस्तों हम लोग डेढ़ इंच छोड़ के रखेंगे। आप दो इंच भी रख सकते हैं, लेकिन हम इसमें डेढ़ इंच रखेंगे। यहाँ से हम सवा दो इंच पे निशान लगाएंगे। दोस्तों सेंटर का विशेष ख्याल रहे। तो इस तरीके से हम निशान लगाने के बाद इसको भी हम लपकी सिलाई से अटैच कर देंगे। तो दोस्तों इस तरीके से हमारे एक पल्ले में पॉकेट लग गई है दोनों तरफ। अब दोस्तों हम दूसरे पल्ले में पॉकेट किस तरीके से लगाएंगे, तो जिस पल्ले में हमारी पॉकेट नहीं लगी है उसको हम नीचे रखेंगे, लगे हुए पल्ले को हम ऊपर रखेंगे और इस तरीके से मार्किंग लगा लेंगे जिस पल्ले में हमें पॉकेट लगानी है। इस तरीके से दोस्तों आप पॉकेट लगाएंगे तो आपका जो पॉकेट का सेंटर है वो आउट नहीं होगा। इस तरीके से हम इसको रखेंगे और रखने के बाद हम इसको लपकी सिलाई से अटैच कर देंगे। तो दोस्तों इस तरीके से हमारे फ्रंट पल्ले की स्टिचिंग हो गई है। अब हम आपको बैक पल्ले की स्टिचिंग किस तरीके से करते हैं चलिए वो बताते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप जो मार्किंग देख रहे हैं, बैक में हमारा जो है चाक बनेगा। तो इस तरीके से यहाँ से हम सिलाई स्टार्ट करेंगे और यहाँ तक हम सिलाई को लगाएंगे। इसकी बैक में हम चाक खोलेंगे। तो इस तरीके से हम इस पॉइंट तक सिलाई को लगा लेंगे। लगाने के बाद दोस्तों अब हम इसको पलट लेंगे। पलटने के बाद अच्छी तरीके से हम इसको बिठा लेंगे।
अब दोस्तों हम इसको कट करेंगे तो इसको हम सेंटर से कट कर देंगे। कट करने के बाद दोस्तों हम ऊपर इस तरीके से क्रॉस में चटका लगा लेंगे। अब दोस्तों ये दोनों पल्लों में हम जो है नाखूनी फोल्ड कर लेंगे। इस तरीके से नाखूनी फोल्ड करेंगे हम दोनों पल्लों को, जिससे हमारा जो है मार्जिन कच्चा ना रहे। तो दोस्तों इस तरीके से हमने दोनों पल्लों को नाखूनी फोल्ड कर लिया है। अब हम बैक में सिलाई लगाएंगे तो मार्जिन को हम एक साइड करके इस पर लपकी सिलाई लगा देंगे। दोस्तों हमने जहाँ तक हमारा चाक का मुंह है वहाँ तक हम सिलाई को ले जाके वहाँ से हम क्रॉस में सिलाई लगाएंगे इस तरीके से। तो दोस्तों इस तरीके से हमारे बैक पल्ले की भी स्टिचिंग हो गई है। ये हमारी बैक है। तो अब हम कंधी लगाएंगे तो हम बैक को नीचे रखेंगे और पल्ले फ्रंट पल्ले को हम इसके ऊपर रख के आधा इंच का मार्जिन लेके दोनों कंधियों को अटैच कर देंगे। अटैच करने के बाद दोस्तों हम इसकी साइड भी लगा लेंगे, क्योंकि जो हम इसकी बाजू है वो गोल चढ़ाते हैं।
तो दोस्तों इस तरीके से हमारे बॉडी है बनकर तैयार हो गई है। इसकी हमने साइडें लगा ली हैं। अब हम बा, आपको बाजू की स्टिचिंग करना बताते हैं। तो दोस्तों जहाँ पर हमारा चटका लगा हुआ था वहाँ से हम इसको इस तरीके से नाखून से तोड़ लेंगे। तोड़ने के बाद दोस्तों हम इसको कच्चा फोल्ड करेंगे। दोस्तों हम कच्चा इसलिए फोल्ड करते हैं क्योंकि हमारी इसमें जो है तुरपाई होगी, जिससे हमारा जो बकिया है आसानी के साथ खुल जाए। तो हम इसको इस तरीके से रख के कच्चा फोल्ड कर देंगे, यानी सिलाई को बड़ा करके लगाते हैं। बाजू को को पक्का कर लेंगे साइड से। इसकी बाजू की जो साइड है हम पहले से बंद कर लेते हैं, क्योंकि जो बाजू है हमारी वो गोल चलती है, तो इसलिए हम बाजू को बंद कर लेते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से हमारी बाजू भी बन गई है और ये जो बॉडी है वो भी बनकर तैयार हो गई है। इस तरीके से हम कंधी में चटका लगा लेंगे, दोनों कंधियों में, जो हमारा इस सेंटर का पता रहेगा। अब दोस्तों बाजू किस तरीके से चढ़ाते हैं या लगाते हैं, दोस्तों बाजू को हम सीधा कर लेंगे। सीधा करने के बाद दोस्तों हम नाप कर देख लेंगे कि बाजू हमारी कितनी आ रही है, बराबर बैठ रही है कि थोड़ा कम ज़्यादा है। तो इस तरीके से हम नाप कर देख लेंगे। तो इस तरीके से हमारी जो बाजू है बिल्कुल सही आ रही है। अब दोस्तों बाजू को हम इसके अंदर डाल देंगे। दोस्तों बाजू चढ़ाते समय ये ध्यान रहे कि जो चटका वाला हिस्सा है, गड्ढा हमने दिया था, वो गड्ढे वाला हिस्सा हमारा फ्रंट पल्ले की तरफ आता है, सामने पल्ले की तरफ। तो हम इसको सेंटर से मिलाकर आधा इंच का मार्जिन लेकर इसको हम अटैच कर देंगे। इसी तरीके से दोस्तों आपको दोनों बाजुओं को लगा लेना है। दोस्तों जो हमारा मार्जिन है कंधी का वो बैक की तरफ जाता है।
तो दोस्तों इस तरीके से हमारी बाजू लगकर तैयार हो गई है। अब दोस्तों हम लोग नीचे से बॉटम कच्चा कर लेते हैं, क्यों बॉटम में भी हमारी तुरपाई होगी। तो इस तरीके से हम बॉटम में निशान लगा लेंगे। दो इंच का जो हमने बॉटम में मार्जिन रखा था वो इसीलिए रखा था। इस तरीके से हम बॉटम को फोल्ड करेंगे और इसमें कच्चा बकिया लगा देंगे, इसमें हमारी तुरपाई होगी। तो दोस्तों इस तरीके से हमने बॉटम को भी फोल्ड कर लिया है। अब दोस्तों बारी आती है कॉलर हम किस तरीके से लगाते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से हमने कॉलर की पेस्टिंग कर ली है। यदि दोस्तों आपको कोट कॉलर की cutting करना नहीं आता है तो हम आपको इसकी cutting भी करना बता देंगे। तो इस तरीके से हमने इसको पैटर्न से तोड़ लिया है। अब दोस्तों हम इसको साइड में बंद कर लेते हैं, इसको हम बना लेते हैं पहले। बनाने के बाद दोस्तों हम किस तरीके से लगाएंगे इसको वो भी हम आपको बताएंगे। तो दोस्तों इस तरीके से हमारी कॉलर की स्टिचिंग हो गई है। अब दोस्तों हम किस तरीके से इसको लगाते हैं, बॉडी को हमने सीधा रखा हुआ है। सीधा रखने के बाद दोस्तों जहाँ से हमारा सेंटर था, सेंटर से हम इस तरीके से रखेंगे और हम इसको कच्चा कर देंगे।
तो दोस्तों इस तरीके से हम कॉलर को कच्चा कर लेंगे। अब कच्चा करने के बाद दोस्तों अब हम इसको किस तरीके से पक्का करेंगे, हमने इसको इस तरीके से रख लिया है। बीच से हम पक्का करना स्टार्ट करेंगे। दोस्तों अच्छी तरीके से आपको ठोके को अंदर कर देना है, ज़रा सा भी ठोका बाहर को ना निकला रहे, जिससे हमारा कॉलर भद्दा लगेगा। दोस्तों इसी तरीके से आपको कॉलर को दोनों तरफ पक्का कर लेना है। तो दोस्तों इस तरीके से हमने कॉलर की भी स्टिचिंग कर ली है, यानी कॉलर को लगा लिया है। तो इस तरीके से हमारा जो doctor coat है वो बनकर तैयार हो गया है। I hope कि दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ।